हिंदी की तीसरी वीडियो मैं आपके सामने लेकर आया हूं। यूपी टेट में ग्रामर के क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं, रीट में भी, और आप जब सीटेट में जाते हैं तो बेशक आपके सामने दो पैसेज होती हैं, लेकिन ग्रामर तो आपको आनी ही चाहिए। और सिर्फ सीटेट पास करके आप क्या कर लोगे? सीटेट तो एक सिर्फ पहली सीढ़ी है जिसको चढ़ना पड़ता है नौकरी को लेने के लिए, और नौकरी के एग्जाम में हिंदी ग्रामर भर भर के आती है। तो शुरुआत में ही अपने आप को निहत्था ना करें, हिंदी ग्रामर के टच में रहें। इसीलिए दोस्तों हिंदी ग्रामर को भी हमने इंक्लूड किया है आपके लिए वीडियोस में। hindi pedagogy की भी वीडियो चल रही हैं, उसकी मैंने कितनी वीडियो डाली है आपके लिए, दो या तीन वीडियो डाली है, लेकिन हिंदी लैंग्वेज की भी सीरीज चल रही है, तो हिंदी लैंग्वेज की सीरीज को भी फॉलो करें। ये क्रैक कर लेंगे आप सीटेट के एग्जाम को, कोई किसी भी राज्य का टेट एग्जाम हो, थर्टी इंटू थर्टी रामबाण तैयारी आपको करवा रहा हूं, इनसे बाहर कुछ नहीं आएगा। हिंदी लैंग्वेज को मजबूत करने के लिए आप इन वीडियोस को देखें। जो ये सोचते हैं हिंदी उन्हें काफ़ी स्ट्रॉन्ग लगती है, तो क्वेश्चंस आप एक बार देखें, आपका वहम निकल जाएगा। और जिनको टफ लगती है उनके लिए तो ये वीडियोस हैं ही। और दोस्त, जैसा मैं हमेशा आपको कहता हूं कि हमारी बैक टू स्कूल की एंड्रॉयड एप्लीकेशन को इंस्टॉल नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि एक नहीं, सौ नहीं, हज़ार नहीं, पूरे दस हज़ार स्टूडेंट्स इसको डाउनलोड कर चुके हैं। आप अगर उनमें से नहीं हैं तो आप काफ़ी पीछे रह गए हैं। इंस्टॉल करो, सब्सक्रिप्शन लो और टेट एग्जाम्स को क्लियर करो। टीचिंग से रिलेटेड एग्जाम्स के अंदर जो भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, हमारी बैक टू स्कूल के अंदर कंटेंट इतना है, वहाँ से आपके क्वेश्चंस आएंगे। तो चलो पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। दस में से जितने नंबर आए नीचे कमेंट बॉक्स में लिखने हैं, पूरी वीडियो देखनी है। सुदामा चरित्र का काव्य रूप क्या माना जाता है? बताइए, निम्नलिखित में से सुदामा चरित्र का काव्य रूप क्या माना जाता है? देखिए, सुदामा चरित्र का काव्य रूप माना जाता है आपका खंड काव्य। ये खंड काव्य क्या होता है? देखिए, खंड काव्य जो होता है वो लिटरेचर में जीवन की किसी भी घटना विशेष को लेकर लिखा गया काव्य कहलाता है। यानी कि जीवन के अंदर कोई भी आपकी घटना हो, कोई विशेष घटना हो, उसको लेकर अगर आप कोई काव्य लिखते हैं तो वो खंड काव्य कहलाएगा। और ये जो सुदामा चरित है ये लिखा था कवि नरोत्तम दास ने सोलह सौ दो में, ठीक है। और ये जो सुदामा चरित परंपरा है ये सबसे महत्वपूर्ण रचना है, ठीक है। और यह एक संक्षिप्त खंड काव्य भी है जो दोहा, कवित और सेवैया में लिखा गया है। तो सुदामा चरित का काव्य रूप होगा खंड काव्य। नेक्स्ट, निम्न में से भाववाचक संख्या का चयन कीजिए, भाव भाववाचक वाक्य का चयन कीजिए। चलिए, भाववाचक।
देखिए, वाच्य क्रिया वो होती है जिस रूप से हमें यह पता चले कि उसका मुख्य विषय कर्ता है, कर्म है या भाव है, उसे वाच्य हम कहते हैं। और ये जो भाववाच्य है, इसका मतलब हुआ जिस वाक्य में कर्ता या कर्म की प्रधानता नहीं होकर उसके भाव की प्रधानता हो, उसके अंदर भाव प्रमुख हो, उसे भाववाच्य संज्ञा कहते हैं। जैसे कि यहां बैठा नहीं जाता, इस वाक्य में उससे बैठा नहीं जा रहा है, इसमें भाव बैठने का आ रहा है, इसलिए इसके अंदर भाववाचक संज्ञा होगी। तो यहां पर क्या होगा, यहां बैठा नहीं जा रहा है, इसमें जो भाव है वो बैठने का है, तो यहां पर option number B right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, खड़ी बोली हिंदी की किस उपभाषा के अंतर्गत आती है? अब देखिए, खड़ी का मतलब है खरी, मतलब शुद्ध, यानी कि ठेठ। तो खड़ी बोली का मतलब है शुद्ध बोली, ठीक है, जिसको आप ठेठ बोली भी बोलते हैं। यह लगभग 18वीं शताब्दी के शुरुआत में जो ग्रामीण जनता है उसके द्वारा मातृभाषा के रूप में बोली जाती थी। कई बार आप मुझे बोलते हैं सर आपकी लैंग्वेज में टच आता है, तो मैं खड़ी बोली बोलता हूँ, ठीक है। और ये आती है आपकी पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत। पश्चिमी हिंदी का जो विकास है वो कहाँ से हुआ था? वो हुआ था शौरसेनी अपभ्रंश से। कई बार पूछा जाता है पश्चिमी हिंदी का विकास कौन से अपभ्रंश से हुआ, तो शौरसेनी अपभ्रंश से हुआ था। और पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत कितनी आपकी बोलियां आती है? अब देखिए, सबसे पहले जो मैंने आपको बताया था शौरसेनी अपभ्रंश से ये निकला और इसकी पांच बोलियां हैं पश्चिमी हिंदी की, ठीक है। कौन कौन सी? खड़ी बोली, हरियाणवी, ब्रज, कन्नौजी और बुंदेली। ठीक है दोस्तों, आंसर बी आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जल्दी चलो रेखांकित अंश में कौन सा विशेषण है, बताओ। जल्दी चलो, अब देखिए आंसर आएगा क्रिया विशेषण है। अब आप बोलेंगे ये क्रिया विशेषण क्या होता है? देखिए, वह शब्द जो हमें क्रियाओं की विशेषता का बोध कराते हैं वो शब्द क्रिया विशेषण कहलाते हैं। क्रियाओं की विशेषता का बोध कराने वाले शब्द। जैसे कि ये जो वाक्य था जल्दी चलो, इस वाक्य में क्रिया क्या है? अगर इस वाक्य में अगर मैं क्रिया की बात करूं, हिंदी में इंग्लिश में वर्ब बोलते हैं, तो क्रिया क्या है? चलना है इसके अंदर क्रिया। तो जल्दी शब्द हमें क्रिया की विशेषता बता रहा है कि वह कितनी जल्दी चल रहा है, इसलिए जल्दी शब्द कैसा होगा? क्रिया विशेषण शब्द होगा। बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो गया ना आपको, तो लाइक करो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न प्रश्न के शब्द युग्म के सही अर्थ भेद का चयन कीजिए। जैसे आईएस का आयसु होता है तो लोहा क्या होगा? देखिए हिंदी में कुछ ऐसे शब्द है जिनका प्रयोग गद्य की अपेक्षा पद्य में ज्यादा होता है और इन्हें युग्म शब्द कहा जाता है। अगर आपसे कहें कि युग्म शब्द क्या होंगे, तो जो युग्म शब्द होंगे उनका जो यूज होगा वो पद्य में ज्यादा होगा, गद्य में कम। ठीक है, इन्हें एक काफी टफ टफ नाम से भी जाना जाता है, मैं लिख देता हूं, समोच्चरित पराय शब्द, इन्हें यह भी बोला जाता है। ठीक है, आयस का मतलब क्या होता है? आयस का मतलब होता है आपका लोहा, और आयसु का मतलब क्या होता है? आयसु का मतलब होता है आज्ञा। क्या होता है दोस्त? आज्ञा होता है। तो यहां पर आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए, आयस का मतलब लोहा और आयसु का मतलब आज्ञा। चलिए नेक्स्ट है, निम्न में से संयुक्त व्यंजन कौन सा है? बताओ संयुक्त व्यंजन कौन सा है? देखिए संयुक्त व्यंजन का मतलब होता है ऐसे ऐसे व्यंजन जिनकी रचना दो व्यंजनों के योग से हुई हो, दो व्यंजनों के योग से हुई हो। और अगर मैं बात करूं कि हिंदी में संयुक्त व्यंजन कितने होते हैं, बताइए। तो हिंदी में संयुक्त व्यंजन कौन कौन से? पहला है आपका श, ये मिलता मिलकर बना है आपके आधे कैसे और श से। ठीक है, दूसरा है आपका त्र, ये मिलकर बना है आपके त से प्लस र से। तीसरा है ज्ञ, ये है आधे जैसे और ये से, और फिर आपका आता है श, श्री वाला, ये श से प्लस र से आपका मिलकर बना है। तो यहां पर इनमें से कौन सा दे रखा है? ऑप्शन नंबर बी श। ठीक है, तो ये संयुक्त व्यंजन है आपके हिंदी में। नेक्स्ट है, अपेक्षा शब्द का विशेषण रूप क्या है? आपने शब्द देखा होगा अपेक्षा। देखिए अपेक्षा शब्द का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है चाह या कहें आशा। जब आप किसी से कोई चीज की आशा रखते हैं तो आप अपेक्षा रखते हैं, तो आशा या चाह इसका जो है अर्थ हुआ। ये क्या हुआ? इसका अर्थ हुआ। लेकिन पूछ रखा है विशेषण रूप। देखिए इसकी अगर मैं विशेषण रूप की बात करूं तो अपेक्षित होगा। क्या होगा? अपेक्षित। इसका विशेषण रूप अपेक्षा का। तो यहां पर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी। और विशेषण का मतलब क्या होता है? विशेषण का मतलब हुआ कि जो भी शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उन्हें क्या कहते हैं हम? विशेषण बोलते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी होगा यहां पर। नेक्स्ट है, भारत में सर्वाधिक बोले जाने वाली भाषा कौन सी है? बताइए। देखिए भारत में जो हिंदी भाषा है वो सबसे ज्यादा बोले जाने वाली भाषा है। भारत में वैसे तो बहुत सारी भाषाएं बोली जाती हैं, लेकिन सरकारी काम कामकाज में और व्यवहार में लाई जाने वाली दो ही भाषाएं हैं मेनली। वो कौन कौन सी हैं? हिंदी प्लस इंग्लिश, व्यवहारिक कामकाज में और बोली में, लेकिन सर्वाधिक बोले जाने वाली भाषा हिंदी होगी। ठीक है, option number B. Next question, Himalaya से गंगा निकलकर अन्य नदियों में मिल जाती है, वाक्य में व्यक्तिवाचक संज्ञा कौन सी है? बताइए। ये जो आपको सेंटेंस दिया है, हिमालय में गंगा से निकल, हिमालय से गंगा निकलकर अन्य नदियों में मिल जाती है, इसमें व्यक्तिवाचक संज्ञा कौन कौन सी है? बताइए कौन सा शब्द है। देखिए हिमालय और गंगा दोनों ही व्यक्तिवाचक संज्ञा है। किसी भी विशेष व्यक्ति, वस्तु या स्थान के नाम का बोध कराने वाली संज्ञा ही व्यक्तिवाचक संज्ञा कहलाती है। यानी कि जो व्यक्तिवाचक संज्ञा है वो सभी वस्तु, व्यक्ति, स्थान की संपूर्ण जाति में से खास का नाम बताती है। तो यहां पर क्या होगा? हिमालय और गंगा दोनों, क्योंकि हिमालय आपके जो पर्वत है उसमें से किसी एक स्पेसिफिक खास नाम है, और वैसे ही नदियों में से गंगा एक खास नाम है, क्योंकि संपूर्ण जाति में से ये अपना एक इंपॉर्टेंट जगह रखती है। तो ये दोनों ही व्यक्तिवाचक संज्ञा होंगी। तो दोबारा से याद रखो कि किसी भी विशेष व्यक्ति, वस्तु या स्थान के नाम का बोध कराने वाली संज्ञा ही व्यक्तिवाचक संज्ञा कहलाएगी। और व्यक्तिवाचक संज्ञा सभी व्यक्ति, वस्तु या स्थान की संपूर्ण जाति में से खास का नाम बताती है, तो ऑप्शन नंबर बी आएगा यहां पर। मजा आया तो लाइक करना है और इन वीडियोस को छोड़ना नहीं है। हर सब्जेक्ट की वीडियोस दबा दबा आपको मिल रही है। प्रसिद्ध भाषा विज्ञानी डॉक्टर भोलानाथ तिवारी ने अपभ्रंश के कितने भेद किए हैं? देखिए, जो ये प्रसिद्ध भाषा वैज्ञानिक थे डॉक्टर भोलानाथ तिवारी, इन्होंने आपके सात अपभ्रंशों की बात की है। और ये सात अपभ्रंश कौन से थे? सबसे पहला था शौरसेनी, दूसरा कौन सा था? पेशाची, तीसरा ब्राचड़, चौथा खस, पांचवा महाराष्ट्री, छठा था मागधी और सातवां था अर्धमागधी। इन्होंने सात अपभ्रंशों की बात की थी। ठीक है, ये जो शौरसेनी अपभ्रंश था, इससे इससे जो भाषाएं निकली है वो पश्चिमी हिंदी हुई, राजस्थानी हुई, गुजराती हुई। जो पैशाची था उससे लहंदा और पंजाबी निकली हुई है। ब्राचड़ वाले से सिंधी निकली है, खस से पहाड़ी, महाराष्ट्री से मराठी, मागधी अपभ्रंश से बिहारी, बांग्ला, उड़िया और असमिया, और अर्धमागधी से पूर्वी हिंदी आपकी निकली है। तो ये सारी चीज़ें थी। आज की इस वीडियो में मैंने ज़बरदस्त चीज़ें आपको कराई। और जैसा वीडियो की शुरुआत में आपको बोला था कि जो हमारी बैक टू स्कूल की ऐप है उसको इंस्टॉल नहीं किया है तो जल्दी से कर लो, पीछे बिल्कुल भी नहीं रहना है। आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स कर चुके हैं तो आप तो पीछे बिल्कुल ना रहें और ऐसी वीडियोस देखते रहें, क्योंकि हमारा टारगेट है अब की बार टेट एग्जाम्स को क्लियर करना, चाहे यूपी का हो, चाहे दिल्ली का हो, चाहे हरियाणा का हो, चाहे एमपी का हो, राजस्थान का हो। तो चैनल के साथ बने रहे, वीडियोस को लाइक शेयर करें दोस्तों के साथ, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस आएंगी जितने ज़्यादा आपके लाइक शेयर होंगे। नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों से मुलाकात करता हूँ। ऐप को इंस्टॉल करके सब्सक्रिप्शन लेना ताकि आपका नाम मैं शेयर कर सकूँ आपके दोस्तों के साथ। और लास्ट बात, पढ़ते ज़रूर रहना है। Take care everyone.